नमस्कार बच्चों, Edu Villa Point चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम करने जा रहे हैं क्लास नाइन के विज्ञान के Worksheet नंबर तेईस। तो चलिए शुरू करते हैं आज की Worksheet. और आज की Worksheet है जीवन की मौलिक इकाई। इसमें हम लोग आज गाल्जी उपकरण और लाइसोसोम के बारे में पढ़ेंगे। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसलिए आप बहुत ध्यान से इसको पढ़िएगा। बहुत सारे परीक्षाओं में इससे संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। ज्ञान पूछ रहा है अपनी जिज्ञासा दीदी से कि गोल्जी उपकरण कैसी होती है और यह क्या कार्य करती है। देखिए, गोल्जी उपकरण की बनावट कुछ इस तरह की होती है, कोशिका में ऐसी होती है। आप जहां भी देखिएगा इस तरह का तो समझिएगा ये गोल्जी उपकरण है। जिज्ञासा दीदी कहती है गोल्जी उपकरण ऐसा कोशिका अंगक है, मतलब कोशिका का अंग है जो झिल्ली युक्त चपटी पुटिकाओं का एक तंत्र है जो एक दूसरे के ऊपर समानांतर रूप से सजी रहती हैं, जिन्हें कुंडिका कहते हैं, जो अंतर्द्रव्यी जालिका एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम झिल्ली के संपर्क में रहती है। तो आप अगर इसको बड़ा करेंगे तो देख सकते हैं, लेकिन स्पष्ट नहीं है। तो मैं आपको बता देता हूं कि यह इस तरह की संरचना होती है और एक दूसरे के समानांतर लगी होती है। समझ गए? इसको गोल्जी उपकरण बोलते हैं। अंतर्द्रव्यी जालिका में बना पदार्थ गोल्जी उपकरण की पुटिकाओं में भेज दिया जाता है। जो इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में पदार्थ बनता है, झिल्ली के संपर्क में रहता है, तो इसमें जो पदार्थ बनता है वह गोल्जी उपकरण की जो पुटिकाएं होती हैं उनमें डाल दिया जाता है, जहां उन पदार्थों का संचयन मतलब रखरखाव होता है, रूपांतरण होता है तथा उन्हें बंद करना, ढक कर पैक किया जाता है और कोशिका की जरूरत के अनुसार कोशिका के अंदर और बाहर भेज दिया जाता है। अब ज्ञान का रहा दीदी, एक कोशिका अपने अपशिष्ट पदार्थों का कैसे निपटान या साफ करती है, मतलब कि कोशिका अपने अपशिष्ट पदार्थों को बाहर कैसे निकालती है, उसका उत्सर्जन कैसे करती है। तो जिज्ञासा बोल रही है ज्ञान, गोल्जी उपकरण बाकी कार्यों के साथ एक कोशिका अंगक का निर्माण करती है। मतलब कि ये तो काम संचयन का काम तो करती है, रखने और बाहर भेजने का काम तो करती है। एक कोशिका अंग।